इस मानसून राजस्थान में खूब कृपा की है, लेकिन नदी, नाले, तालाब, झील और बांध लबालब हो गए। बावजूद इसके अगर लोगों को पानी की किल्लत का सामना करना पड़े तो फिर लानत है। अमूमन पानी को लेकर प्रदर्शन की ऐसी तस्वीरें गर्मी के दिनों में नजर आती हैं, लेकिन उदयपुर में पानी की किल्लत को लेकर जो तस्वीर सामने आई है वो हैरान कर देने वाली है।
अच्छी बारिश से झीलें लबालब, लेकिन नहीं मिटी हलक की प्यास। पेयजल समस्या से जूझ रहे लोगों का टूटा सब्र। राजस्थान में पानी के लिए प्रदर्शन करती ये तस्वीर आमतौर पर गर्मी के मौसम में देखने को मिलती है, लेकिन प्रदेश में अच्छी बारिश और लेक सिटी की झीलें लबालब होने के बावजूद पेयजल संकट को लेकर यह प्रदर्शन हैरान करने वाली है। सोचिए, पानी की उपलब्धता के बावजूद उदयपुर के उपनगरीय इलाकों में अगर लोगों को पेयजल संकट के लिए जूझना पड़े तो जलदाय और पीएचईडी विभाग पर लानत है। झीलों में हुए पानी की आवक के बाद भी पेयजल की समस्या से जूझ रहे लोगों का सब्र का बांध टूटा तो उन्होंने अधिकारियों को जमकर खरी खोटी सुनाई।
जब ज्वाइनिंग की है तब से मेरे से आप संपर्क में हो, ध्यान है आपको, मतलब चाहिए चाहिए, आप कैसे भी व्यवस्था करो, आप डिपार्टमेंट में बैठे हो, लाखों रुपए तनख्वाह लेते हो आप, तो किस काम के हो यहाँ? खाली एक मीठी गोली दे देते हो कि मानसी वाकल में आज पानी नहीं आया, फलानी जगह पानी नहीं आया। जनता ये सुनने के लिए थोड़ी है। आज मैं सिर्फ समाधान के लिए आया हूँ, ये सुनने के लिए नहीं आया हूँ कि मानसी वाकल में पानी है या नहीं है। आपके किसी भी बॉस को भी कह देना, नहीं तो आज जूते खा जाएंगे सब जन।
लोगों का कहना है कि गर्मी के मौसम में पानी की कमी थी तो टैंकर मंगवाकर अपनी जरूरत को पूरा किया, लेकिन अब भी उन्हें पानी के लिए हफ्ते में 1 से 2 बार पानी का टैंकर मंगवाना पड़ रहा है।
ये पानी की समस्या बहुत है, गर्मी से तो आज तक हमारे पानी की परेशानी है। अब तो झीलें भरा गई है तो भी पानी हमारे फिक्स नहीं दे रहे। कभी 4 दिन हो जाता है, कभी 5 दिन हो जाता है, कोई टाइम नहीं है पानी का। वो ना 20 मिनट पानी देती है, ना 20 मिनट में बंद कर देते हैं, कोई पानी फिक्स नहीं है।
मेरे पानी की समस्या है, हम 3 से 4 फैमिली साथ में रहते हैं। 700 रुपये 800 रुपये तक का बिल आता है और फिर भी पानी 20 मिनट तक आता है। इसमें पीने का भरेंगे तो खत्म हो जाएगा, फिर टैंकर डलवाना पड़ता है। अब रोज रोज टैंकर कैसे डलवाएंगे?
पीएचईडी के जिम्मेदार अधिकारियों की लापरवाही का आलम यह है कि लाखों रुपए खर्च कर नगर निगम ने कुछ जगहों पर पानी की टंकियां बनवाई, लेकिन पानी की सप्लाई का काम पिछले 6 महीनों के बाद भी नहीं शुरू हो पाया है।
टंकी को निर्माण हुए 6-7 महीने हो गए हैं और हमने बार बार ये कोशिश की, हमने टंकी यहाँ पे इसलिए सभी के सहयोग से और संबंधित विभाग के सहयोग से इसलिए बनवाई थी और जनप्रतिनिधि सहयोग से, ताकि यहाँ पे जो पानी की प्रॉब्लम है उसको सॉल्व किया जाए, उससे निजात दिया जाए और क्षेत्रवासियों को पानी समय पे उपलब्ध हो जाए। लेकिन परंतु ऐसा नहीं हो रहा है। हमने संबंधित पार्षद को, संबंधित विभाग को भी बहुत बार सूचना दी, बहुत बार संपर्क किया, लेकिन हमें संतोषजनक जवाब नहीं मिला।
उदयपुर में पेयजल की समस्या का सामना उपनगरीय इलाकों में बसी कॉलोनियों के लोगों को करना पड़ रहा है। लोगों ने विभाग के अधिकारियों पर निजी टैंकर संचालकों से साठगांठ और कमीशन लेने का आरोप लगाया। विभाग के अधिकारी आरोपों को सिरे से खारिज करते हैं, लेकिन पेयजल समस्या कब दूर होगी इसका उनके पास कोई जवाब नहीं है।
15 दिन में प्रत्येक घर में 100 लीटर पानी भी नहीं आता है। जनता परेशान होकर आज यहाँ घेराव कर रही है। हमने यहाँ के अधिकारियों को अवगत कराया। सबसे बड़ी समस्या यहाँ के जो अधिकारी और लाइनमैन जो मिले हुए हैं, यहाँ 3 या 4 जो टैंकर चलते हैं, वो टैंकर वालों के साथ में यहाँ के अधिकारी और लाइनमैन मिले हुए हैं।
इस एरिया में जो पानी आता है मानसी वाकल से आता है, और मानसी वाकल आज की तारीख में आधा खाली है, आधा भरा हुआ, मतलब लगभग आधा भरा हुआ है। और प्रोडक्शन जो है इसका हमारे हाथ में नहीं है यहाँ पे। जैसे मैं बताऊँ, मादड़ी हमारे इसी उपखंड में आता है, वहाँ ट्यूबवेल लगे हुए हैं, प्रोडक्शन हम करते हैं, तो व्यवस्थित है।
अच्छे मानसून के बाद भी शहर में पानी की किल्लत से लोगों के सब्र का बांध टूटने लगा है। अगर वक्त रहते इनकी समस्याओं का समाधान नहीं किया गया तो पानी को लेकर झीलों के शहर में एक बड़ा आंदोलन हो सकता है। Avinash Jagnawat, Zee Media, Udaipur.